क्लियर हो गया यहां तक तो मुझे नहीं लगता कि इसमें किसी को कोई संदे होना चाहिए किसी को पुछ आगे चलते हैं अब यह तो अर्थमेटिक अपरेटर क्लियर हो गया यहां से मैं दो वेरियेबल्स को कॉंपी कर लेता हूँ और इन सभी वेरियेबल को मैं कमेंट आउट किया कंट्रोल फ़रवड सेट दबाया कमेंट हो गया और यहाँ पर पेस्ट कर दिया मैंने अब हम कुछ कमपेरीजन ओपरेटर देख लेते हैं कमपेरीजन इस्पेलिंग हो सकता है मैंने लगा दिया डिलीट करता हूँ इसको कमपेरीजन ओपरेटर का क्या मतलब है कमपेरीजन करना मतलब तुलना करना हम तुलना करते हैं यहाँ पर किस से दो वैल्यू से या फिर दो वेरियेबल से कैसे करेंगे कंसोल डॉट लॉग तो आपने जो मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा या फिर ग्रेटर देन एकवल टू लेस देन इकवल टू मैं यहाँ पर कमेंट करके लिखता हूँ मतलब इकवल टू हैं दोनों बराबर हैं या फिर यहाँ पे एक और operator आ जाता है triple equal to triple equal to का मतलब है data type को भी match किया जाएगा और एक और operator है not equal to मतलब बराबर नहीं है तो हम बारी बारी से सभी का परिक्षण करते हैं यहाँ पे मैं लिखूंगा 10 और यहाँ पे less than करूँगा और फिर से 10 कर लिख दूँगा और इसको मैं run किया यहाँ पे आ गया false correct तो computer जो है वो सिर्फ समझता है 0 और 1 इस 0 और 1 पे ही सारा काम computer कर लेता है अब यहाँ पे क्या किया गया है यगर 0 है तो false और 1 है तो true कर दो तो यहाँ पे true false के according ही सारा programming हमारा होता है true all true और false के कारण ही तो यहाँ पे हमने क्या चेक करा 10 less than 10 क्या 10 छोटा है 10 से तो 10 10 से छोटा तो कभी होता ही नहीं है तो इसलिए यहाँ पे false आ गया मैं क्या करता हूँ बदल देता हूँ 10 के दिए पे मैंने 9 कर दिया यहाँ पे और अब program को run करूंगा यहाँ पे फिर भी false हो गया मतलब 10 तो 9 से छोटा है क्या तो होता नहीं है 10 बड़ा संख्या है 9 छोटा है लेकिन मैं 10 इधर जो right में left side में 10 है इसको मैं 1 कर दूं और इसको run कर दूं तो यहाँ पे true आ जाएगा 1 less than 9 true हो गया क्योंकि 1 जो है 9 से छोटा है तो इसलिए यहाँ पे true आ गया तो यह वाला operator जो है less than का इसका मतलब यही होता है दूसरा operator देखते हैं इसको मैं comment करता हूँ इसके बाद है less than equal to 10 करूंगा less than equal to 10 इसका मतलब क्या है मैं program को run कर देता हूँ तो यहाँ पे आ जाएगा true तो उपर में तो false आ जा रहा था तो वहाँ पे सिर्फ less than का sign था और यहाँ पे equal to का भी sign है इसका मतलब यह है 10 less than equal to 10 मतलब 10 छोटा है या फिर बराबर है 10 के तो 10 10 से छोटा तो कभी नहीं होता परन्तु बराबर जरूर होता है तो इसलिए यहाँ पे आंसर हमारा true आ गया तो 10 less than equal to 10 यह true हो गया अब इसको मैं यहाँ पे 9 कर देता हूं 9 करने के बाद false आ गया 10 जो है नहीं छोटा है नहीं बराबर है 9 से इसलिए यहाँ पे यह false आ गया इसको मैं और छोटा कर दो 5 less than equal to 10 तो 10 के बराबर नहीं है यह 5 लेकिन छोटा जरूर है इसलिए true आ गया अगला operator देख लें अगला operator देख लेते हैं अगला operator क्या है यहाँ पे मैंने कॉमा देना भोल गया greater than तो यहाँ मैं 10 लिखता हूं greater than 9 करता हूं 10 greater than 9 तो इसका true आ जाना चाहिए तो true यहाँ पे आ गया क्यों क्योंकि 10 greater है 9 से 10 बड़ा है 9 से 9 से इसलिए true आ गया इसको मैं 9 के जगर पे 90 कर दिया तो अब result क्या आएगा अब false आ जाएगा 10 greater than 90 यह तो wrong है false है इसलिए false आ गया अगला देखते हैं इसको मैंने करा greater than अब यहाँ पे क्या पूछ रहा है 5 greater than equal to 10 तो यह तो false है तो यहाँ पे output false ही आने वाला है फरन्तु मैं इसको 50 कर दो 50 कर दो 50 greater than 10 तो यह तो true होगा क्यों भई false क्यों हो गया 50 मैंने save नहीं करा save कर देता हूँ मैं तो यहाँ पे true हो गया 50 जो है बड़ा है 10 से तो यह आगा इसके बाद कौन सा operator है equal to का operator है मैं इसी को paste करता हूँ यहाँ पे 5 equal equal 5 करता हूँ और इसको मैं run कर दूँ तो यहाँ पे true आजाएगा क्यों 5 equal 5 तो double equal to का मतलब यह है कि h बतार दोनों में तुलना कर रहा है कि क्या बराबर है बराबर है तो true आजाएगा बराबर नहीं है तो false आजाएगा मैं 50 कर दिया इसको अब 5 और 50 दोनों बराबर नहीं है तो यहाँ पे false आ गया तो यह equal to operator का use है अब यहाँ पे double equal to है और यहाँ पे triple equal to है यहाँ पे मैं एक equal और बढ़ा दे रहा हूँ और मैंने base को reload करा तो true आया एक equal को हटा देता हूँ मैं यहाँ से और फिर program को run कर देता हूँ तो यहाँ पे true आ रहा है दोनों में कुछ अंतर समझ में नहीं आ रहा है आउटपुट तो सेम ही आ रहा है ना अंतर समझने के लिए क्या करते हैं यहाँ पे मैं dual quote में five को लिख दिया अब आप ध्यान से देखिए five यहाँ पे लिखा हुआ यह number में है और यहाँ पे जो five है वो string में है अब output हम देखते हैं अब जरूर अंतर आएगा अब यहाँ पे false आ गया परंतु मैं इसको double equal करता हूँ triple equal नहीं double equal करता हूँ तो double equal करने के बाद क्या हुआ यहाँ पे true आ गया तो यह experiment क्या आप साबित कर रहा है इस experiment का मतलब यही है कि double equal to जो है वो सिर्फ value को comparison करता है data type को नहीं data type को double equal to check नहीं करता बल्कि value को check करता है बराबर है या नहीं बराबर है तो true देगा नहीं है तो false देगा परंतु मैंने triple equal to लगाया तो value के साथ साथ data type को भी वो check करेगा अब मैंने दोनों five को string के form में दे दिया अब मैं यहाँ पर रन किया तो true आ गया तो यह अंतर है आपका double equal to लग triple equal to और double equal to में इसको भी मैं comment कर देता हूं यहाँ पर अगला operator है हमारा not equal to तो not equal to हम करके देख लेते हैं not equal to five not equal to ten मतलब यह पांच बराबर नहीं है दस के बिल्कुल सही पांच दस के बराबर बिल्कुल नहीं है true आ गया यहाँ पे लेकिन मैंने इसो क्या किया दस को पांच बना दिया पांच बराबर नहीं है यह तो false है 5 5 के बराबर होता है तो यहाँ पे output false आ जाएगा तो यह वाला जो operator था यह बराबर है में तुलना करता था बराबर है लेकिन यह बराबर नहीं है पूछता है यहाँ पे भी double equal to आप लगा सकते हैं तो क्या होगा यह भी data type को check करेगा अब false आ रहा है परन्तु मैं इसको dual quote में करो तो true आ जाएगा क्यूंकि जिस तरह से triple equal to data type को भी check करता था उसी तरह से not double equal to data type को भी check करता है 5 integer form में है और यह वाला जो right side का 5 है यह string में है इसलिए बराबर नहीं है और बराबर नहीं है का operator लगा हुआ है यहाँ पे इसलिए true आ गया कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आगे चले तो यहाँ पे हमारा comparison operator जो था वो इंड हो गया comparison operator के बाद हम assignment operator देख लेते हैं assignment operator क्या करता है value को assign करता है मैं लिख देता हूँ assignment operator assignment operator के इतने तरह के हैं comment यहाँ पे करता हूँ और लिख देता हूँ assignment operator में तो equal to है plus equal to है minus equal to भी हो जाएगा मैं कॉमा भूल गया लिखना फिर multiply के साथ भी equal to है फिर divide के साथ भी equal to है फिर modulus operator भी एक होता था ना मैं भूल गया बताना उस समय पे जो है यहाँ पे बताना same आप क्या करेंगे यहाँ पे mod लिख देंगे आप percent का sign तो यह mod operator रह जाएगा इसको आप practice करके देखिएगा यह modulus operator है यह क्या करता है यह successful बताता है successful को modulus करेगा remainder जो बचेगा वही return कर देगा हिंदी में बोले तो successful हो गया तो यहाँ पे भी वैसे remainder है तो let variable बनाया मैंने और यहाँ पे लिख दिया z यहाँ पे 10 कर दिया तो यह वाला जो equal to गा assignment operator है यह क्या करता है इसका काम सिर्फ इतना है कि right side में जो भी value है उसको left side में shift कर देगा right side का जो भी value होगा उसको left side में assign कर देगा right side का value को left side में दे देगा सिर्फ यही काम है इसका तो यह assignment operator है यहाँ पे एक और assignment operator है plus equal to तो मैं let लिखता हूँ यहाँ पे और x दे देता हूँ plus equal to नहीं ऐसे नहीं करूँगा मैं z लिखता हूँ और plus equal to लिखता हूँ और 10 कर देता हूँ और नीचे print कर देता हूँ यहाँ पे आगया 20 कैसे आया 20 क्या मतलब है इस assignment operator का तो यह short hand technique है यह जो technique है यह short hand technique है इसको long hand में कैसे लिखा जाएगा z equal to z plus 10 इसका यह मतलब है यह जो operator है assignment operator है plus equal to इसका मतलब यह है क्या कहता है यह z plus 10 करो तो z z का मतलब क्या z में पहले यहाँ पे हमने 10 assign करा है तो z का value यहाँ पे 10 हो गया तो 10 plus 10 10 और 10 प्लस 20 और 20 यह 20 यह assign कर दिया z में तो इसलिए यहाँ पे जो है z का value 20 आ गया 20 यदि यहाँ पे हम 5 कर दें तो क्या value आना चाहिए 10 plus 5 आगया 10 plus 5 50 तो इस assignment operator का यही मतलब है यह short hand technique है यह long hand technique है यह लंबा स्वरूप है इसका इसके बाद वही चीज नीचे भी है मैं दूसरा variable ही बना लेता हूँ ए नाम से बना लेता हूँ दूसरा अच्छा ए भी तो ही है c नाम से बना लेता हूँ c नाम से variable मैंने बनाया इन दोनों को मैं comment कर देता हूँ यहाँ पे c मैं assign कर दिया 100 और नीचे आया मैं c minus equal to 50 equal to लिखना चाहिए था इसका output क्या होगा अगर मैं इस z is not defined z का मैंने अच्छा यहाँ पे c लिखना चाहिए मुझे तो इसका output आप लोग guess करे लिए होंगे 100 पहले value था जब हमने variable बनाया तो इसमें 100 assign कर दिया c का value 100 हो गया फिर इसमें minus कर दिया 50 तो क्या हो गया 50 अगर मैं इसको ऐसे लिखूं तो और clear समझ में आएगा तो c का जो पहले value है उसमें minus कर दो 50 और जो दोनों का value आता है evaluate करने के बाद जो संख्यात है उसको assign कर दो c में तो यहाँ पे answer आ गया उसके बाद क्या multiplication है multiplication में भी आई है c के बाद d ले लू कुछ भी ले लेते हैं a, b, c, d क्या फरक परते हैं यहाँ पे फिर से sign कर दिया 30 semi-colon multiply equal to 2 कर दिया मैं console.lock करूंगा मैं और यहाँ पे d को print कर दिया मैंने तो इसका भी output आप लोग guess करी लिए होंगे d मैं assign कर दो d multiply 2 30 दुनना 60 हो गया तो इसका result 60 हो गया यहाँ पे तो यही कहानी है इन सब का मैं इन सब को भी comment कर देता हूं ताकि console में न दिखाई दे जो मैंने comment किया है आप उसको ignore कर दे मैं इसी को copy कर लेता हूं और comment कर देता हूं नीचे paste कर देता हूं variable का नाम बदल दूँगा e कर दूँगा इधर यहाँ पे भी e कर दूँगा e multiplication हमने देखा हम divide का देखते हैं divide कर दिया मैंने यहाँ पे भी divide कर दिया तो आप guess कर लिए होंगे 30 30 को divide कर दो 2 से answer जो आएगा उसको assign कर दो तो आप जानते हैं कि क्या इसका answer आने वाला है print कर दिया d यहाँ पे q मैंने print कर रहा है e करना चाहिए मुझे print 15 15 दूनातीफ हो गया यह इसके बाद एक ठोबचता है reminder इसको भी देखी लेते हैं मैंने नीचे फिर से paste कर दिया इसको मैं comment out कर देता हूँ if नाम से एक वेरियेबल बना लेता हूँ मैं if percent if लिख दूँगा यहाँ पे भी if लिख दूँगा यह तो zero आ गया यहाँ पे zero क्यों आ गया क्योंकि पूरा पूरा divide हो गया पूरा पूरा divide हो गया तो जब पूरा divide हो गया तो remainder बचाने इसलिए zero आ गया तो मुझे उमीद है यहाँ तक clear होगा आप सभी लोगों को और अगला chapter हम लोग कल कर लेते हैं अब